SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। इंडियन पोस्ट बैंक में अकाउंट खोल रहे हो या खुलवाना चाहते हो दोस्तों, Indian post payment bank versus post office saving account, कौन से ये दो अकाउंट हैं? बहुत से भाइयों के ये रहता है कि ये दोनों एक ही होते हैं, जबकि एक नहीं होते। इनमें Indian Post Payment Bank में क्या आपको मिलेगा, post office saving account में क्या आपको मिलेगा, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस होते हैं और दोनों अलग अलग खाते होते हैं, ठीक है भाई। और बारह हजार जमा करो, बासठ लाख पाओ, दोनों अकाउंट में से कौन सा आपको खुलवाना चाहिए। हर महीने 9000 रुपए तक की बचत आप इनमें खाता खुलवा कर कर सकते हैं। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर भारत के अंदर मोदी सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, भारत के अंदर मोदी सरकार का छोटा बड़ा आदेश हो, नए नियम हो, योजनाओं में बदलाव हो, या फिर कुछ भी ऐसा हो भारत के अंदर मोदी सरकार का जिसका लेना देना आपसे हो, सटीक दूंगा, विश्वसनीय दूंगा। अगर आप मेरे साथ जुड़े हो तो ये नहीं कि पाओगे मुझे पता नहीं चला ये योजना कब आई कब चली गई, या तो जुड़े नहीं या फिर देखते नहीं। पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, बैंक हो, या एटीएम कार्ड हो, आपका वोटर कार्ड हो, पीएम किसान सम्मान निधि हो, पीएम आवास योजना हो, गैस सिलेंडर हो, उज्ज्वला योजना हो, जो भी है सब कुछ आपको मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, सटीक देंगे, विश्वसनीय देंगे। चैनल सब्सक्राइब की हाथ जोड़ के अपील करते हैं, एक नंबर होता है जो एक यूट्यूबर को मोटिवेट करता है। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों आप शुरू करते हैं। Post Indian post payment bank और आपका भारतीय डाक, ये जो दोनों जो है इंडिया इंडियन पोस्ट के थ्रू है, लेकिन इनमें बहुत बड़ा अंतर होता है, दोनों अलग अलग खाते होते हैं। Post office saving account, ठीक है, इसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है पीओएस है, ठीक है भाई, इसे कहा जाता है I P P B, Indian post payment bank. ये दोनों अलग अलग बैंक खाता है, अलग अलग वो होते हैं। अब इनका डिफरेंस बता देता हूं, फिर इनके लाभ मैं आपको बताऊंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कौन कौन सा खुलवाना चाहिए। थोड़ा फास्ट रिव्यू करते हैं, वीडियो अधिक लंबी ना हो, इतना आप चैनल सब्सक्राइब कर दो। Indian post payment bank, post office saving account. तो दोस्तों Indian Post Payment Bank में खाता खुलवाने के लिए साथियों 18 प्लस की एज मैंडेटरी है, यानी 18 साल बालिग व्यक्ति इसके अंदर खाता खुलवा सकता है, नाबालिग इसमें खाता नहीं खुलवा सकता। जबकि post office जो सेविंग अकाउंट होता है उसमें single, joint, minor with parents, यानी उसमें चाहे बच्चा पैदा हुआ है तभी से उसका खाता खुल सकता है पेरेंट्स के साथ। तो इसमें एज की कोई बाउंडेशन नहीं होती, एज की कोई limit post office saving account के अंदर नहीं होती। लेकिन अब आगे चलते हैं, इसमें यह कहते हैं कि भाई ये Indian Post Payment Bank कहती है हम आपसे पैसा नहीं लेंगे, आप आईपीपीबी इसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है, ये कहते हैं कि हम आप कोई पैसा आपसे नहीं लेंगे, फ्री में आपका खाता खोलेंगे। जबकि post office saving account कहता है कि हम आपसे भाई पांच सौ रुपए लेंगे, हम आपका फ्री में खाता नहीं खोलेंगे, ठीक है। Indian Post Payment Bank कहता है कि जी हम जो है हम हमारी कोई लिमिट नहीं होती खाते में कितना पैसा रखो, जीरो बैलेंस रखो, हम तब भी आपका खाता चालू रखेंगे, कोई पेनल्टी कुछ किसी प्रकार का कुछ नहीं करेंगे। लेकिन post office saving account कहता है कि नहीं जी, हम तो पाँच सौ रुपये आप जो है रखना ही होगा खाते में, वरना हम दंडात्मक कार्रवाई कर सकते हैं। दंडात्मक मतलब आपका खाता बंद कर सकते हैं, आपका खाता कुछ समय के लिए रोक सकते हैं जब तक आप वो नहीं करोगे। अगली जो इसके अंदर है, Indian Post Payment Bank कहता है कि भाई आप एक लाख से दो लाख तक की लिमिट, दो लाख रुपए तक की limit Indian post payment bank में रहती है, ठीक है। Post office saving account कहता है नो अपर लिमिट, भाई हम लिमिट नहीं रखते, आपको जितना के जमा करना कराइए, हमें कोई ऐतराज नहीं है। इसमें इसमें क्या मिलता है, टू परसेंट ब्याज दर, सबसे main important point, two percent paid quarterly. Quarterly मतलब आप सभी समझते होंगे क्वार्टर साल को कई क्वार्टर में बटा हुआ होता है। तो साथियों ये कहते हैं कि भाई हम तो जो है दो प्रतिशत देंगे, जबकि Indian Post Payment Bank कहते हैं हम चार प्रतिशत देंगे। Sorry, Indian post post saving account ही कहता है हम चार प्रतिशत देंगे। इसमें मोबाइल बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध है, इसमें भी इंडियन पोस्ट मोबाइल बैंकिंग की सुविधा। दोस्तों इन दोनों की अलग अलग ऐप होती है, इसकी IPPB के नाम से होती है, इसकी अलग पोस्ट मोबाइल बैंकिंग ऐप के नाम से होती है। तो दोनों की अलग अलग एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पर है, दोनों की अलग अलग ऑफिशियल वेबसाइट गूगल के ऊपर है, ठीक है भाई, है दोनों भारतीय डाक के अंतर्गत ही, ठीक है। आगे चलते हैं, दोनों में पैसों की गारंटी होती है, onli वर्चुअल एटीएम, इसमें फिजिकल एटीएम। भारत सरकार कहता है कि हम इसका आपका जिम्मेदार हैं, post office saving account अगर आप करवाते हो इसकी जिम्मेदारी हमारी है। अब इसमें सर ने ये तो बता दिया डिफरेंसेस, अब खाता कौन सा खुलवाना चाहिए, तो भाई मैं आपको सजेशन करूंगा, अगर आपको खाता खुलवाना है तो आप post office saving account का खुलवाइए, क्योंकि इंडियन पोस्ट में ये IPPB वाला तो आप जो है आप इस तरह के अकाउंट तो आप HDFC में खुलवा सकते हो, SBI में खुलवा सकते हो, एक्सिस में खुलवा सकते हो, अन्य बैंक क्या है ये तो सेम उन बैंकों की तरह है, इसके अंदर जो मिलता है इस पे मिलता है, वो कैसे मिलता है वो हम बताएंगे। दूसरा साथियों, इसका जो खाता खोला जाता है इसको आप जो है पहले तो इन्होंने ऐप के माध्यम से भी खोले थे, दुनिया भर के खोले थे, हमने आपको शुरुआत में दिखाए थे, अब इन्होंने बंद कर दिया। आप एप्लीकेशन के माध्यम से घर बैठे ऑनलाइन नहीं खोल सकते इस वाले को, क्योंकि वो ऑप्शन न्यू रजिस्टर का ऑप्शन इन्होंने एप्लीकेशन से हटा लिया है। तो इसको आप एजेंट के माध्यम से, इसको आप जो है इनकी बैंक के माध्यम से खुलवा सकते हो। स्मॉल बैंक इनकी जो है प्रत्येक डाकखाने में स्मॉल बैंक इनकी मिल जाएंगी आपको, Indian Post Payment Bank. इसको आप डाक के माध्यम से खुलवाओगे भाई, ये आपका डाक के माध्यम से ही post office saving account खुलेगा। अब इसके लाभ की बात कर लें तो भाई मैंने लाभ, अगर आप मेरे साथ जुड़े थे तो हमने ये वीडियो बनाई थी, तीन हजार से नौ हजार तक की बचत post office saving account में आप कैसे कर सकते हो, पूरा डिटेल से। यहां आप देखिए पूरा डिटेल से हमने इसको आपको दिखाने का काम किया था। पांच सौ रुपये अठारह प्लस होना चाहिए, अठारह प्लस, ये पूरा ज्वाइंट अकाउंट माइनर का इस तरह खुलेगा, नाबालिग का जमा, ये कितना राशि जमा कर सकते हो, post office saving account है क्या, क्या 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 इसमें आप जो है सालाना नौ हजार रुपए की बचत कैसे आप कर सकते हो, पूरा इसे डिस्क्राइब हमने काम किया था। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। दूसरा बारह हजार से बासठ लाख, ये आप देखिए बारह हजार जमा पर बासठ लाख रुपए, इसके तहत post office saving account में आप सुकन्या समृद्धि योजना का खाता खोल सकते हैं। सुकन्या समृद्धि योजना के तहत आप किसी भी अपनी बहन बेटी का, और आपको ये खुलवाना चाहिए, मैं तो ये मानता हूं कम से कम आपको खुलवाना चाहिए।
बारह हजार रुपए जमा करने पर आपको बासठ लाख रुपए केंद्र भारत में मोदी सरकार देने का काम करती है सुकन्या समृद्धि योजना की। एक महीने पहले डाला था, बीस हजार लोगों ने देखा है, आपका बड़ा प्यार मुझे मिला है। चैनल सब्सक्राइब कर देना भाई। तो दोस्तों इन दोनों वीडियोज का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ अब इन दोनों का लाभ पूरा डिस्क्राइब करूं तो भाई पूरी एक एक चीज बताई जाती है, बहुत लंबा टाइम ये वीडियो हो जाएगा, बहुत लंबी ये वीडियो हो जाएगी। तो किस तरह ये बारह हजार से आप जो है बासठ लाख रुपए पा सकते हो और किस तरह post office saving account आप खुलवा सकते हो, क्या क्या लाभ आपको post office saving account में दिया जाता है, पूरा इसके अंदर हमने दे रखा है, पूरा ए टू जेड जानकारी आपको देने का काम किया है। तो दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।